Pro Kabaddi season 10 का सेकंड लेग यानी कि बैंगलोर लेग कंप्लीट हो चुका है एंड इसी के साथ टोटल 22 मैचेस खेले जा चुके हैं। आइए इस वीडियो में Top 10 Raiders के बारे में जान लेते हैं जो यहाँ पे 22 मैचेस कंप्लीट होने के बाद निकल के आया है। पूरा लिस्ट आपको डिटेल में बताने वाला हूँ, तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो के एंड तक बने रहिए। शुरुआत करते हैं नंबर 10 के साथ, तो नंबर 10 पे तमिल थलावास के अजिंक्य पवार है। अजिंक्य पवार ने तीन मैचेस खेले एंड इन तीन मैचेस में इन्होंने तीस रेड पॉइंट स्कोर किया है। ओवरऑल तीनों मैचेस काफी अच्छा गया था, जिसमें एक सुपर टेन भी है। अभी रिसेंटली तेलुगु टाइटंस के अगेंस्ट इन्होंने चार रेड पॉइंट स्कोर किया था, बंगाल वॉरियर्स के अगेंस्ट आठ रेड पॉइंट स्कोर किया था एंड अपना पहला मुकाबला जो यहाँ पे दबंग दिल्ली के खिलाफ था उसमें अठारह रेड पॉइंट स्कोर किया था, जिसके कारण अजिंक्य पवार के पास टोटल तीस रेड पॉइंट्स हो चुके हैं एंड टॉप टेन के लिस्ट में अजिंक्य पवार का नाम निकल के आ रहा है। नंबर नौ की तरफ बढ़ते हैं तो नंबर नौ पे पटना पायरेट्स के सचिन तनवर है। सचिन तनवर ने तीन मैचेस खेले एंड इन तीन मैचेस में इनके पास टोटल 32 रेड पॉइंट्स है। ओवरऑल काफी अच्छा परफॉर्मेंस था, दो सुपर टेन स्कोर किए। रिसेंटली बंगाल वॉरियर्स के खिलाफ चौदह रेड पॉइंट स्कोर किए, गुजरात जायंट्स के खिलाफ चार raid points and Telugu Titans के खिलाफ चौदह रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। तो ओवरऑल सचिन तनवर का परफॉर्मेंस अच्छा रहा एंड उम्मीद करते कि आने वाले मैचेस में और अच्छा परफॉर्मेंस सचिन तनवर दिखाए। अब यहाँ पे नंबर आठ की तरफ बढ़ते हैं तो नंबर आठ पे रिकॉर्ड ब्रेकर प्रदीप नरवाल है। यूपी योद्धास की टीम की तरफ से खेल रहे। इन्होंने चार मैचेस खेले एंड इन चार मैचेस में इनके पास टोटल 33 रेड पॉइंट्स हो चुका है एंड इन चार मैचेस में इन्होंने दो सुपर टेन स्कोर किया था। रिसेंटली बेंगलुरु बुल्स के खिलाफ तेरह रेड पॉइंट स्कोर किया था, तेलुगु टाइटंस के खिलाफ आठ raid points and Haryana Steelers के खिलाफ बारह रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। अपना पहला मुकाबला यानी कि यू मुंबा के खिलाफ एक भी पॉइंट स्कोर नहीं किया, तभी भी टॉप टेन की लिस्ट में आ चुके हैं because last के तीन मैचेस में इन्होंने काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया। नंबर सात की तरफ बढ़ते हैं तो नंबर सात पे हाई फ्लायर पवन सहरावत है, तेलुगु टाइटंस की टीम की तरफ से खेल रहे। इन्होंने चार मैचेस खेले एंड इन चार मैचेस में इनके पास टोटल 39 रेड पॉइंट्स है। तमिल थलावास के खिलाफ सात रेड पॉइंट स्कोर किया, यूपी योद्धास के खिलाफ सुपर टेन, पटना पायरेट्स के खिलाफ super ten and Gujarat Giants के खिलाफ भी सुपर टेन स्कोर किया था। तो तीन मैचेस में सुपर टेन स्कोर किया, लेकिन अभी कल के मुकाबले में जो यहाँ पे तमिल थलावास के खिलाफ था उसमें सिर्फ सात रेड पॉइंट स्कोर किया, लेकिन तभी भी इनके पास थर्टी नाइन रेड पॉइंट्स हो चुका है, जिसके कारण नंबर सात पे पवन सहरावत है। अब यहाँ पे नंबर छह की तरफ बढ़ते हैं तो नंबर छह पे सुरेंद्र गिल है, यूपी योद्धास की टीम की तरफ से खेल रहे। इन्होंने चार मैचेस खेले एंड इन चार मैचेस में इनके पास टोटल 42 रेड पॉइंट्स हो चुका है एंड इन चार मैचेस में इन्होंने दो बार सुपर टेन स्कोर किया था। अभी रिसेंटली बेंगलुरु बुल्स के खिलाफ आठ रेड पॉइंट्स, तेलुगु टाइटंस के खिलाफ चौदह रेड पॉइंट्स, हरियाणा स्टीलर्स के खिलाफ तेरह red points and U Mumba के खिलाफ सात रेड पॉइंट स्कोर किया एंड इन 42 रेड पॉइंट्स के साथ सुरेंद्र गिल लिस्ट में नंबर छह पे है। अब इससे पहले यहाँ पे टॉप फाइव प्लेयर्स के लिस्ट की तरफ बढ़े, इससे पहले मैं आपको एक फायदे की चीज बता देना चाहता हूं। अगर आपको pro kabaddi के हर एक अपडेट सबसे पहले जानना है तो आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। हमारे Telegram चैनल पे हर एक अपडेट सबसे पहले शेयर किया जा रहा है, कुछ एक्सक्लूसिव अपडेट्स भी आते हैं, डेली मैच के कवरेज भी हो रहे हैं एंड साथ ही साथ एक गिव अवे भी चल रहा है। हर एक हजार सब्सक्राइबर जैसे इंक्रीज होगा कुछ ना कुछ गिव अवे किया जाएगा। अभी 26,000 सब्सक्राइबर जैसी टच हो जाएंगे, एक लकी विनर को पिक किया जाएगा एंड उनको यहाँ पे फाइव हंड्रेड रुपीज का अमेज़न का गिफ्ट कार्ड दिया जाएगा। तो जिन्होंने भी अभी तक ज्वाइन नहीं किया फटाफट ज्वाइन कर लो। At the rate sports univ seven search करना है, नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। और ऐसी अगर आपको हर एक अपडेट से अपडेटेड रहना है तो Telegram चैनल के साथ जुड़ जाइए। नंबर पांच की तरफ बढ़ते हैं तो नंबर पांच पे नवीन कुमार है। नवीन कुमार नहीं थे पिछले वीडियो में, लेकिन इस बार नवीन कुमार आ चुके हैं बिकॉज लास्ट के तीन मैचेस में काफी अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने दिखाया है। ओवरऑल तीन ही मैचेस खेले एंड इन तीन मैचेस में इन्होंने 42 रेड पॉइंट स्कोर किया था। हरियाणा स्टीलर्स के खिलाफ 16 रेड पॉइंट्स, बेंगलुरु बुल्स के खिलाफ 12 रेड पॉइंट्स एंड तमिल थलाइवास के खिलाफ 14 रेड पॉइंट्स। एंड ये मात्र ऐसे रेडर है इस टॉप टेन के लिस्ट में जिन्होंने हर एक मैच में सुपर टेन स्कोर किया। तो कंसिस्टेंटली काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं एंड आने वाले मैचेस में इनका जो रैंक है वो यहाँ पे और भी इंक्रीज हो जाएगा। क्या पता नंबर एक पे नवीन कुमार अगले हफ्ते देखने को मिल जाए। नंबर चार की तरफ बढ़ते हैं तो नंबर चार पे अर्जुन देसवाल है। पिछले सीजन के बेस्ट रेडर अर्जुन देसवाल भी एंटर कर चुके हैं। जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम की तरफ से खेल रहे हैं। चार मैचेस में 42 रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया, जिसमें दो सुपर टेन भी शामिल है। अभी बेंगलुरु बुल्स के खिलाफ ज्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए, चार रेड पॉइंट्स थे, लेकिन गुजरात जायंट्स के खिलाफ इन्होंने पंद्रह रेड पॉइंट स्कोर किया था एंड पुनेरी पलटन के खिलाफ सत्रह रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया था। तो ओवरऑल अच्छे फॉर्म में है एंड उम्मीद करते हैं कि आने वाले मैचेस में और भी अच्छा प्रदर्शन दिखाए। नंबर तीन की तरफ बढ़ते हैं तो नंबर तीन पे माइटी मनिंदर आ चुके हैं। बंगाल वॉरियर्स के माइटी मनिंदर, इन्होंने चार मैचेस खेले एंड इन चार मैचेस में इनके पास टोटल 45 रेड पॉइंट्स हो चुके हैं। पटना पायरेट्स के खिलाफ 15 रेड पॉइंट्स, तमिल थलाइवास के खिलाफ 16 red points and Bengaluru Bulls के खिलाफ 10 रेड पॉइंट स्कोर किया था। एंड इन तीन मैचेस में अच्छा परफॉर्मेंस दिखा के बंगाल वॉरियर्स की टीम अभी भी pkl season 10 में अनबीटन है। इसी के साथ नंबर दो की तरफ बढ़ते हैं तो नंबर दो पे सुपर सब प्लेयर है जो यहाँ पे सोनू जागलान है, गुजरात जायंट्स के सुपर सब सोनू जागलान काफी अच्छा परफॉर्मेंस ओवरऑल पांच मैचेस में दिखा चुके हैं। इन इन पांच मैचेस में इनके पास 46 रेड पॉइंट्स हो चुका है, जहां पे सबसे पहले तेलुगु टाइटंस के खिलाफ 11 रेड पॉइंट स्कोर किया, बेंगलोर के खिलाफ भी सुपर टेन स्कोर किया, यू मुंबा के खिलाफ भी सुपर टेन स्कोर किया, पटना पायरेट्स में सिर्फ एक रेड पॉइंट स्कोर किया, लेकिन जयपुर के खिलाफ तेरह रेड पॉइंट स्कोर करके सोनू जागलान अभी भी टॉप टू में है एंड 46 रेड पॉइंट्स के साथ नंबर दो पे सोनू जागलान है। एंड नंबर एक की तरफ बढ़ते हैं तो नंबर एक पे एक नया नाम एंटर कर चुका है जो यहाँ पे भरत हुड्डा है।
बेंगलुरु बुल्स के स्टार भरत हुड्डा नंबर एक पे आ चुके हैं। एंड आने की वजह यह है कि बेंगलोर लेग था, चार मैचेस बेंगलोर की टीम खेली एंड उन चार मैचेस में भरत हुड्डा ने तहलका मचा दिया, जिसके कारण भरत हुड्डा नंबर एक पे डायरेक्ट आ चुके हैं। इन्होंने ओवरऑल छह मैचेस खेले एंड इन छह मैचेस में इनके पास टोटल 55 रेड पॉइंट्स हो चुका है। जयपुर के खिलाफ आठ रेड पॉइंट्स, यूपी योद्धास के खिलाफ दस रेड पॉइंट्स, हरियाणा स्टीलर्स के खिलाफ चौदह रेड पॉइंट्स, दबंग दिल्ली के खिलाफ बारह रेड पॉइंट्स, बंगाल के खिलाफ पांच red points and Gujarat Giants के खिलाफ छह रेड पॉइंट स्कोर करके भरत हुड्डा अभी नंबर एक पे है। तो आपको क्या लगता है आपका फेवरेट रेडर अभी कौन से रैंक पे, आप कमेंट करके जरूर बताएगा। बेंगलोर लेग यानी कि टोटल 22 मैचेस कंप्लीट होने के बाद अभी नंबर एक पे भरत हुड्डा है। एंड कल से शुरू हो जाएगा पुणे का लेग एंड Pune leg के जो मैचेस के ब्रेकडाउन कर दिया जाए तो सबसे ज्यादा मैचेस यहाँ पे पुणेरी पलटन की टीम खेलेगी। देन यहाँ पे Bengal, UP, Patna Pirates, Haryana Steelers, Jaipur Pink Panthers, Dabang Delhi and U Mumba की टीम दो दो मैचेस खेलने वाली है। And Gujarat Giants, Bengaluru Bulls, Tamil Thalaivas, Telugu Titans ये चार टीम सिर्फ एक ही मैच खेलेगी Pune leg में। तो कौन से ऐसे नाम से जो यहाँ पे Pune leg कंप्लीट होने के बाद आ सकते हैं? नए नाम की बात की जाए तो मुझे लगता है कि असलम इनामदार, मोहित गोयत जो इस टॉप टेन के लिस्ट में नहीं है, Pune लेग कंप्लीट होने के बाद जरूर इनका नाम शामिल होगा। एंड कुछ ऐसे प्लेयर्स जिसके चांस है टॉप में आने के, मुझे लगता है कि मनिंदर सिंह टॉप में आ सकते हैं। दो मैचेस बचे हुए Pune लेग में खेलेंगे। प्रदीप एंड सुरेंद्र में से भी कोई टॉप में जा सकता है। सचिन तनवर के भी काफी ज्यादा चांस है टॉप में जाने का। अर्जुन देसवाल भी दो मैचेस खेलने वाले एंड साथ ही साथ यहाँ पे सिद्धार्थ देसाई भी टॉप टेन के लिस्ट में आ सकते जो नहीं है। एंड नवीन कुमार नंबर एक पे आ सकते, दो मैचेस से दो मैचेस में अच्छा खेलेंगे, नंबर एक पे आने का काफी ज्यादा चांस है। एंड कुछ और ऐसे रेडर्स है जिनके पास काफी अच्छा मौका होगा टॉप टेन में आने का। अब आपको क्या लगता है Pune लेग कंप्लीट होने के बाद नंबर एक पे क्या नया नाम देखने को मिलेगा या फिर भरत हुड्डा ही मेंटेन रहेंगे? आप अपने प्रेडिक्शन कमेंट करके बता सकते हो। एंड टॉप टेन रेडर्स का वीडियो देख लिया तो टॉप टेन डिफेंडर्स का वीडियो भी आप देख सकते हो लेफ्ट साइड पे क्लिक करके एंड राइट साइड पे pkl season 10 का पॉइंट्स टेबल जो यहाँ पे बैंगलोर लेग कंप्लीट होने के बाद निकल के आया है उस पर क्लिक करके आप देख सकते हो। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.